हेलो, मैं आपका BIOSHOOTER हरचंद सिंह। आज हम बात करेंगे साइलेंट किलर की। साइलेंट किलर स्पेशली बीपी जिसको अपन कहते हैं, Hypertension, इस बीमारी के लिए बहुत ज़्यादा हम लोग ज़्यादा सोचते नहीं हैं, इसलिए साइलेंट किलर के तौर पे वर्क करती है। और अगर हम इंडिया के प्रोस्पेक्ट में देखें तो इंडिया में लगभग चार से पाँच लाख डेथ जो होती हैं वो इस बीमारी से हो रही हैं। ये सारा का जो मैं डाटा आपको देना चाह रहा हूँ स्पेशली ये इसीलिए है कि इसके बारे में ज़्यादा हम सोचते नहीं, क्योंकि ये हमारे किसी काम को रोक नहीं रहा, हमारे काम वैसे के वैसे चल रहे होते हैं, इसलिए हम इस पर ज़्यादा गौर नहीं कर रहे होते। और ये बीमारी भी इसी प्रकार की कि इस पे इसके बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं रखते कोई भी, और क्योंकि ये हमारे काम को नहीं रोक रहा, जो काम को रोकता है हम उस पर ज़्यादा कंसंट्रेट करते हैं। तो ये हमारा ह्यूमन नेचर है। तो ह्यूमन नेचर के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं तो हमें अगर हमारे काम को आगे कंटिन्यू करना है तो हमें इस बीमारी को कंट्रोल करना चाहिए। मैं आज आप लोगों को ये नहीं बताना चाह रहा कि इसको कैसे रोकना है, ये करना है। मैं इसके जेनेटिकली जो कारण होते हैं, कॉजेज होते हैं जीन्स के, जिसके बारे में अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर हमेशा आपसे पूछता है कि कोई आपके पीछे मदर फादर या उनसे पहले किसी के ये बीमारी रही है या नहीं रही है। तो इस बीमारी का असली बेसिक जो काम है मैं आज उस पर बात करना चाहता हूँ। और ये सारी की सारी जो बातें हैं मैं रिसर्च पेपर के अकॉर्डिंग ही कर रहा हूँ, जिसके बारे जिसका पूरा डिटेल मैं आपको वीडियो के एंड में आपको दे दूंगा। साइलेंट किलर है क्योंकि इसके बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, और क्योंकि और अगर हम पूरी डिजीज, cardiac disease या हम बीपी के बारे में देखते हैं तो 95 परसेंट, 95 परसेंट अननोन कारण होते हैं। केवल 5% ही नोन कारण है जिसको हम कह सकते हैं हमें पता है कि बीपी किस कारण से हुआ है। और इसका जेनेटिकली बहुत बड़ा रोल है हमारे जीन्स का, जिसके ऊपर हम कभी गौर नहीं करते। हम किसी भी डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर ये कहता है कि हमें आ, आपको साल्ट कम लेना है या आप घी कम खाओ, ठीक है ना। तो ये जो चीज़ें हैं, इस ये केवल एक उसका एक छोटा सा पार्ट है। रीजन इसके कोई बहुत ज़्यादा हैं और हमें उस चीज़ के ऊपर कंसंट्रेट करना चाहिए, हमें गौर करना चाहिए और हम अपने आप उस चीज़ को सुधार सकते हैं। डॉक्टर्स नहीं सुधार के दे सकते क्योंकि डॉक्टर्स आपको दवाई लिख सकता है, आपको सुधारना अपने आप को खुद को होता है। तो आज अपन बात करें इसके अंदर तो आपको आश्चर्य होगा 95 केसेस, 95% केसेस पता ही नहीं होता, अननोन है, ठीक है ना, जिसके अंदर बीपी क्यों है किसी को नहीं पता। 95% केसेस, मैं बहुत ज़्यादा इस पे कंसंट्रेट कर रहा हूँ, 95% केवल 5% को ही पता होता है। दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम डेथ रेट अगर इंडिया के तौर पे देखते हैं तो 27% डेथ जो होती है वो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज के कारण से हो रही है, ठीक है ना। और अगर हम कार्डियक की बात करते हैं, उसमें अगर स्ट्रोक की बात करते हैं और cardiac disease की बात करते हैं तो उसमें 45% cardiac disease है और स्ट्रोक के थ्रू जो अटैक जो आ जाता है, सडन अटैक जो होता है, वो 51 है। अगर हम कुल डेथ, कुल, कुल टोटल डेथ की बात करते हैं तो उसमें आपको आश्चर्य होगा 22 से लेके 27% के बीच में डेथ रेट कार्डियक होती है, कार्डियक यानी कि बीपी वगैरह के कारण से, वो साइलेंट किलर के तौर पे देख। लेकिन बिल्कुल भी हम लोग इसके बिल्कुल भी अनजान रहते हैं इस चीज़ से, और केवल आल्ट वगैरह कंट्रोल करके या घी ना खाकर हम इसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे होते हैं। कारण दूसरे होते हैं, बहुत से कारण हैं जिसमें एक जेनेटिकल कारण है और आपकी स्ट्रेस एक बहुत बड़ा कारण है, आपका एनवायरनमेंट बहुत बड़ा कारण है जिसके ऊपर कोई गौर नहीं कर रहा। तो आज मैं जो इस वीडियो में बात करना चाहूँगा केवल जेनेटिक्स के ऊपर बात करना चाहूँगा, क्रोमोसोम्स के ऊपर बात करना चाहूँगा। अगर मैं कुल, कुल टोटल देखता हूँ, मैंने आपको कहा कि हमारी जो डेथ होती है यानी कि उसके अंदर 70%, 70% जो एडल्ट हैं 30 से लेकर 60 के बीच के होते हैं, उनकी डेथ है 70%, ठीक है। और अगर मैं अस्थमा की बात करता हूँ, अस्थमा से अगर हम या उस बात करें लंग्स की बीमारियों के कारण से, केवल 7% है, 8% के बीच में चलती है। और जिसको हम कैंसर जिसको कहते हैं बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहती है, बीमारी के अंदर बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, वो 6 से 7% रहती है। लेकिन ये जो बीमारी है Hypertension, ये 27% डेथ क्रिएट कर रही है। तो इसलिए मैं इस टॉपिक पे बात करना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले अगर मैं देखता हूँ तो जैसे मैंने आपको कहा अननोन रीजन है 95% केसेस के अंदर। ये सारा डाटा जो है, ये सारी जो मैं क्लास बात कर रहा हूँ वो सारे के सारे रिसर्च पेपर के ऊपर बात कर रहा हूँ। तो इस पर अगर मैं देखता हूँ एसेंशियल Hypertension की अगर बात करते हैं, मोस्ट कॉमन कार्डियोवैस्कुलर डिजीज है ये, नॉर्मली अपन वर्ल्ड वाइड देखते हैं 27% स्ट्रोक यानी कि 27% एरिया यानी डेथ एरिया कवर कर रही है। अप्रोक्सीमेटली अगर देखें 32% एडल्ट्स के अंदर अगर अपन देखते हैं तो Hypertension की बीमारी है। और अगर हम बच्चों के अंदर देखते हैं यानी कि 3 से 18 ईयर के बीच में देखते हैं तो 4% के आसपास वो कारण जाता है। वो अब इसका कारण आप समझ सकते हैं वो जेनेटिकली भी रहता है, जिसकी अपन आज बात करना चाहते हैं। और अगर मोर्टेलिटी की अगर बात करते हैं अपन, तो मोर्टेलिटी के अंदर आप, आप देखोगे तो 45% डेथ जो है cardiac disease से या 51% डेथ जो है स्ट्रोक के कारण से है।
स्ट्रोक बहुत ज़्यादा है। अब अगर 22 2022 के बाद के अगर देखते हैं तो इसके अंदर लगभग 20 परसेंट इंक्रीज हुआ है, ठीक है ना। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। पैथोलॉजिकली अगर अपन देखते हैं इसके अंदर तो प्रेशर जो बन रहा है वो फिजिकल फैक्टर्स की अगर बात करते हैं, ब्लड वॉल्यूम है, कार्डियक आउटपुट है, वेस्कुलर रेजिस्टेंस है, कंप्लायंसेज वगैरह, इनके कारण से अपन बात करते हैं कि इनके कारण से आपका हाई बीपी बनता है, यानी कि Hypertension क्रिएट होती है। सबसे बड़ा रोल जो होता है इसके अंदर वो किडनी का होता है, क्योंकि किडनी का काम होता है रेगुलेशन करना, फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट्स बैलेंसिंग का जो काम होता है वो किडनी कर रही होती है। और हम या कोई भी बंद, बंदा, कोई भी मेंबर्स ये किडनी के ऊपर कंसंट्रेट नहीं कर रहे कि जो बेसिक रीजन है इसकी बीमारी का वो किडनी है, क्योंकि रेगुलेशन का काम किडनी कर रही है आपके। तो ब्लड प्रेशर को जो फाइनल कर रहा है वो किडनी कर रही है। तो आप ये भी देख सकते हो कि इसके एक स्टेज के अंदर जाके किडनियां जरूर फेल होती हैं, उसका कारण यही है कि किडनी रोल इसका सबसे ज्यादा रोल होता है। हम किसी चीज के ऊपर दूसरी चीज पे जा रहे होते हैं। स्ट्रक्चरल चेंज होती है, एज होती है, एज बढ़ती है, उसके कारण से हमारी ब्लड वेसल्स की जो चेंजेज है उसके अंदर होता है। सस्टेन जो वैसो, वैसो कॉन्ट्रैक्शन जो होता है वो इंक्रीज हो जाता है। रिमूवल ऑफ द ओरिजिनल जो अपने स्टिमुलस जो होते हैं, ओरिजिनल जो स्टिमुलस हैं वो बदल जाते हैं, उनकी प्रोटीन चेंज हो जाती हैं, और उसके बाद ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस और इंजरीज वगैरह के कारण से Hypertension रहता है। अगर मैं इस Hypertension की बात करूं, इसके अंदर अगर बात करें अपन तो एट स्पेसिफिक म्यूटेशन जो होते हैं, अगर हम जीन्स की अगर बात कर रहे हैं तो एट स्पेसिफिक म्यूटेशन जो है वो Hypertension और सेवन जो जीन्स हैं वो हाइपोटेंशन के लिए जिम्मेदार हैं। इसके अंदर अगर अपन देखें मोनो Hypertension सिंड्रोम्स प्रेजेंट रहता है। मोनोजेनिक यानी कि जीन टू जीन जो डिफरेंस जा रहे हैं उसके कारण से हो रहा है। जो मेंडेलियन इनहेरिटेंस की अपन बात करते हैं, सिंगल जीन म्यूटेशंस के कारण से भी Hypertension क्रिएट होती है। बेसिक कारण तो यही है अगर अपन गौर से अगर इस चीज को देखते हैं तो। अगर मैं इस डायग्राम से अगर अपन देखें तो इसके अंदर एंजियोटेंसिनोजन जो होता है, एंजियोटेंसिनोजन है वो कंपोनेंट है रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम का, जो हार्मोन सिस्टम है आपका, और रेगुलेशन करता है ब्लड प्रेशर को, फ्लूइड बैलेंस को। ये जो सिस्टम हो इसके कारण एंजियोटेंसिन फर्स्ट, फिर angiotensin converting enzyme angiotensin second में कन्वर्ट करता है। ये जो रिसेप्टर्स को क्रिएट करता है वैसो कॉन्ट्रैक्शन के लिए, तो उससे आप, आपके हाइपर, मैं आपको कोई साइंस नहीं समझाने की कोशिश कर रहा, मैं केवल एक मेथड समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि कहां पर Hypertension क्या कारण क्या है, ठीक है ना, हमको किसके ऊपर ज्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए।
वैसो कॉन्ट्रेक्शन हुआ, बीपी बढ़ेगा। जो एंजियोटेंसिन सेकंड है वो एड्रिनल ग्लैंड के ऊपर इफेक्ट डालता है, मिनरल कॉर्टिकॉइड्स हार्मोनेट करता है। ये जो होता है इसके कारण से आपका 11 बीटा हाइड्रोक्सी एंजाइम डेफिशिएंसी हो जाती है, इसके कारण से आपके Hypertension क्रिएट होता है। एड्रिनल ग्लैंड से ये इफेक्ट पड़ता है किडनी के ऊपर, किडनी के ऊपर सोडियम रीएब्जॉर्प्शन कैपेसिटी ज़्यादा हो जाती है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो यानी कि जब सोडियम एब्जॉर्ब ज़्यादा होने लग जाएगा तो इसलिए हमें डॉक्टर साल्ट कम खाने के लिए कहता है, क्योंकि पहले ही साल्ट डिपॉजिट क्या सा, नमक जो हो रहा है, सोडियम जो आयन जो होता है वो पहले ही एब्जॉर्ब हो रहा है, रीएब्जॉर्ब होने लग जाता है ज़्यादा रेन। तो बेसिक जो कारण है Hypertension का वो आपकी किडनी है। तो आपको ये चीज़ गौर से ध्यान रखना चाहिए कि किडनी पे ज़्यादा आपको ध्यान देना है। तो इसके अगर मैं बात भी बात करूं तो इसके अंदर कई चीज़ें हैं, वैसो एक्टिव पेप्टाइड्स हैं और नियॉन्स जो हैं, एंडोथीलियल नाइट्रिक एसिड सिंथेटेज एंजाइम्स हैं, कई कई चीज़ें हैं इसके ऊपर। मैं बेसिक स्पेशली जी chromosome के ऊपर बात करना चाहूँगा। जो chromosome है आपके chromosome three, five, eight, seventeen, one के ऊपर आपके जो जीन्स होते हैं, ई सी ई फर्स्ट जो जीन है chromosome बैंड के ऊपर, first P thirty six point one के ऊपर, मैं ये पॉइंट बताना चाह रहा हूं कि chromosome स्पेशली वर्क कर रहा है, ये रेगुलेशन बीपी रेगुलेशन का काम कर रहा है। chromosome फर्स्ट है उसके ऊपर हाइपर बीपी का या Hypertension का आपके पास में जीन है। chromosome सेकंड है उस पर लिंकेज एसेंशियल Hypertension ससेप्टिबिलिटी का जीन है, एच वाई टी थ्री, इसकी जो पोजीशन होती है पी थर्टी फाइव से ट्वेंटी फोर के बीच में है। chromosome थ्री है उसके ऊपर भी रीजन है, इसमें ये पॉलीमॉर्फिज्म कंडीशन मिलती है इसके अंदर। इस, <coughs> इसके अंदर जो है आपके पास में chromosome रीजन जो है आपके उसमें थर्ड के अंदर chromosome है क्यू ट्वेंटी फर्स्ट है ट्वेंटी फाइव के बीच में है। लिंकेज जो क्रोमोसोम्स हैं वो आपके अंदर इसके अंदर फोर्टीन पॉइंट से ट्वेल्व के पीस के बीच में है। क्रोमोसोम्स फोर के ऊपर आप देखते हैं तो इसके ऊपर भी आपको एडियोसिन्स जो है, एनकोडिंग जो जीन्स है उसके कारण से आपके chromosome बैंड है जो salt sensitive essential hypertension create करता है। chromosome फाइव के ऊपर भी high level renal function chromosome है फाइव पी के ऊपर, एच वाई टी सिक्स है। chromosome सेवन के ऊपर भी है, chromosome इलेवन के ऊपर भी है, chromosome ट्वेल्व के ऊपर भी है, chromosome फिफ्टीन के ऊपर भी है, सेवनटीन के ऊपर भी है, एटीन के ऊपर भी है, ट्वेंटी के ऊपर भी chromosome के ऊपर है, एल्डोस्टेरोन जो एंजाइम होता है। इस टाइप से अगर अपन देखते हैं तो क्रोमोसोम्स है, आपकी जेनेटिक्स जो है वो Hypertension के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। और इस चीज़ के ऊपर अपन को कंसंट्रेट करना चाहिए कि किस कारण से हमारे Hypertension हो रही है, वो आप ही इसको फाइनल कर सकते हैं। तो आपको कैसा वीडियो लगा, like and share and subscribe जरूर कीजिएगा। Thank you.